तो दोस्तों, मैं Swadesh Gupta, मैं आप सभी का मेरे इस नए यूट्यूब चैनल कोडर्स पाथ पर फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम एक प्रोग्राम डिजाइन करने वाले हैं। प्रोग्राम होगा, अगर कोई यूज़र अल्फ़ाबेट एंटर कर रहा है तो वो वैलिड अल्फ़ाबेट होगा कि नहीं, उसे हम कंडीशनल ऑपरेटर के थ्रू करेंगे। और valid alphabet in the sense इसका मतलब होता है कि ए से लेकर जेड तक ही वो क्या करेगा, उसे वैलिड मानेगा। अदरवाइज स्पेशल कैरेक्टर्स या इंटीजर कुछ भी हम वैल्यू एंटर कर रहे हैं तो उसे वो इनवैलिड मानेगा, ठीक है ना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम बनाना। सबसे पहले हम अपना हेडर फाइल डिक्लेयर करेंगे stdio dot h, then इसके अंदर मेन फंक्शन। ओके, तो चलिए यहाँ पे हम अपना आउटपुट स्क्रीन इमेजिन करते हैं। आउटपुट स्क्रीन पर हमें क्या करना है कि यूज़र से एक इनपुट मांगना है। तो एक इनपुट मांगना है कि वो एक कैरेक्टर लिखे, कितना भी बड़ा कैरेक्टर हो सकता है वो। ओके, तो इसीलिए यहाँ पे कितना एक ही इनपुट होगा विथ कैरेक्टर डेटा टाइप, क्योंकि हमें अल्फ़ाबेट एंटर करना है तो उसे हम कैरेक्टर डेटा टाइप में स्टोर करेंगे। और इसमें हम वेरिएबल असाइन करते हैं कुछ, ठीक है, सी एच हमने ले लिया। Then input मांगने के लिए स्कैनएफ का हम यूज़ करते हैं। इसके अंदर हम फॉर्मेट स्पेसिफायर का यूज़ करेंगे परसेंट सी, ठीक है, एंड सी एच हम जो वेरिएबल है इसकी हमने एड्रेस लोकलाइज कर ली। ओके, then उसके ऊपर कुछ प्रिंटफ स्टेटमेंट लिख लेते हैं, थोड़ा यूज़र फ्रेंडली लगे, यूज़र इंटरफेस अच्छा लगे उसके लिए अल्फा अल्फ़ाबेट सॉरी, ठीक है, अल्फ़ाबेट। इसके बाद हमें यहाँ पे लॉजिक लिखना है अपना कंडीशनल ऑपरेटर के थ्रू कि जो हम अल्फ़ाबेट लिख रहे हैं वो वैलिड होगा कि नहीं, ठीक है। उसका हमें सबसे पहले क्या समझना पड़ेगा, उसका हमें समझना पड़ेगा लॉजिक। तो मैं उस आपको बताता हूँ इसका लॉजिक क्या है, फिर हम इसे लिखते हैं, ठीक है। अच्छा चलिए हम इसके लॉजिक के बारे में थोड़ा समझते हैं। तो जैसे सी एच था, ठीक है, ये क्या यूज़र एंटर करेगा कोई कैरेक्टर वैल्यू, ठीक है। तो हम रेंज इसकी कैसे असाइन करेंगे, तो अगर सी एच यानी जो कैरेक्टर वैल्यू जो यूज़र एंटर करेगा वो अगर ए से इक्वल होती है, ठीक है, एक बार ध्यान दीजिए, आपको ए से लेके जेड तक जो है ना, ये ऑटोमेटिक कंपाइलर इसे समझ जाता है कि ये क्या है, कैरेक्टर वैल्यूज है, ठीक है ना। तो हम इसकी रेंज असाइन करते हैं। तो अगर जो यूज़र ने एंटर किया है वो वैल्यू अगर ए की इक्वल है या ए से बड़ी है फिर बीच में क्या लगेगा, एंड ऑपरेशन, और जो कैरेक्टर वैल्यू है z से छोटी है या इक्वल है तो क्या प्रिंट करे, प्रिंट करे कि ये वैलिड है, ठीक है, ठीक है ना। तो आपको इससे क्या समझ में आ रहा है, तो चलिए फिर से हम पढ़ते हैं। जो यूज़र जो वैल्यू एंटर करेगा कैरेक्टर वैल्यू, वो अगर ए के इक्वल आती है या ए से बड़ी है, ए से बड़ी है तो आगे बढ़ जाएगा। और हमने यहाँ पे एंड ऑपरेटर का यूज़ किया हुआ है, मतलब कि दोनों अगर स्टेटमेंट ट्रू है तभी ये पूरी की पूरी स्टेटमेंट ट्रू होगी, है ना। तो ध्यान दीजिएगा, कैरेक्टर वैल्यू ए से बड़ी या ए से इक्वल या z से बड़ी, सॉरी z से छोटी या z के इक्वल, तो इसी के अंदर ये वैरी करेगा। तो ये तो बात क्लियर होगी, ठीक है। और क्या प्रिंट करे कि वो वैलिड स्ट्रिंग है। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। चलिए हम वापस से अपने प्रोग्राम पर आ चुके हैं। तो हमें यहाँ पे क्या लिखना था, कंडीशनल ऑपरेटर, ठीक है, की मदद से हमें कंडीशन बनानी थी, ठीक है ना। तो सबसे पहले जो लाइन होती है कंडीशनल ऑपरेटर ऑपरेटर की, वो होती है कंडीशन की, वो हम लिखते हैं इन ब्रैकेट, ठीक है। तो इसके अंदर हम अपना कंडीशन लिखेंगे। तो कंडीशन हमने अभी एक्सप्लेन किया। कंडीशन क्या होगा कि जो कैरेक्टर वैल्यू है वो अगर ग्रेटर देन और इक्वल टू जो ए, कंपाइलर ऑटोमेटिकली समझता है ए जो है वो क्या है, स्ट्रिंग है, ठीक है, या कैरेक्टर है, and operator character is less than equal to Z, तो इसकी रेंज होगी ए से बड़ा होना चाहिए और जेड से छोटा होना चाहिए, और एंड ऑपरेटर है तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू होगा तभी ये चलेगा। तो क्वेश्चन मार्क के बाद क्या चलता है, क्वेश्चन मार्क के बाद ये ये जब ट्रू होगा स्टेटमेंट तो ये वाली चीज़ प्रिंट होगी। तो प्रिंट क्या होगी अगर ट्रू हो गया तो, valid string, valid alphabet sorry. Then अगर ये बाई चांस फॉल्स हो जाती है तो कॉलन के बाद वाला चलेगा, not valid, okay, semicolon, return type दे देते हैं जीरो विथ नो पैरामीटर्स, इसे रन करते हैं।
ओके, यहाँ पे जैसे कंपाइलर पूछ रहा है एंटर the alphabet, तो मैं एंटर करता हूँ ए, देखिए वैलिड अल्फ़ाबेट आ रहा है आंसर। और अगर मैं एंटर कर देता हूँ यहाँ पे टू, तो not valid, क्योंकि ये इंटीजर है, इसे एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन आता है कि देखिए यहाँ पे अगर मैं कैपिटल ए एंटर करता हूँ तो not valid बता रहा है, क्यों? क्योंकि ये भी स्ट्रिंग है बट कैपिटल में, तो कैपिटल के लिए भी हमें एक अलग से कोड लिखना होगा। तो कोड कहाँ लिखेंगे हम? इसी इसी के अंदर लिखेंगे, वो भी हम बिटवाइज और का यूज़ करेंगे, क्यों बताऊंगा आपको। और सेम यही चीज़ लिखेंगे बट ए की और जेड के जगह पे कैपिटल हम उसका यूज़ करेंगे। तो C H is greater than equal to capital of A and C H is less than और equal to capital of Z. Okay, तो एक बात ध्यान दीजिएगा, कंपाइलर ये समझता है कि अल्फ़ाबेट है, हाँ भैया, बट ये ये नहीं समझता है कि अपर केस है या लोअर केस है। तो हमने यहाँ पे दे दिया। तो अगर यूज़र एंटर करेगा और और क्या करता है, या तो ये चीज़ एग्जीक्यूट करेगा, सॉरी अगर ये ये चीज़ अगर फॉल्स हो गई तो ये चीज़ को ट्रू मानेगा, अगर ये चीज़ अगर फॉल्स होगी तो ये चीज़ को ट्रू मानेगा। मतलब ज़रूरी नहीं है कि दोनों ट्रू होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर से एंटर करते हैं कैपिटल ए, देखिए यहाँ पे बता रहा है वैलिड अल्फ़ाबेट। समझ रहे हैं आप? मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे आपने मैंने यहाँ पे दे दिया बिटवाइज और, है ना। बिटवाइज और मतलब ये देखता है कि जो दोनों स्टेटमेंट है, ठीक है, आपको जो दोनों स्टेटमेंट दिख रही है, अगर लेफ्ट वाला अगर ट्रू होगा तो इसको फॉल्स मान लेगा, अगर ये ट्रू होगा तो इसको फॉल्स मान लेगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या दिया हुआ है, कैपिटल ए और जेड के लिए अलग, मतलब अपर केस के लिए अलग और लोअर केस के लिए हमने यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट दी हुई है वो अलग दी हुई है। तो ऐसे हम एक सिंपल सा प्रोग्राम बना सकते हैं। सिंपल सा ही है बट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था ये, क्योंकि इसे रेंज वेंज का थोड़ा सा इसमें लोचा था, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और बेल आइकन दबा के रखें फॉर फर्दर नोटिफिकेशंस। हम फिर से वापस आएंगे अगले नए वीडियो के साथ। Thank you दोस्तों।